हेलो नमस्कार सत्स्रियकाल और आप सभी को मेरा सलाम मैं हूजबल सकसेना और आज मेरे साथ बैठे हैं वीर सर तो सर प्लीज मेरे जो नए वीवर्स जोड़े हैं उनको अपने इंट्रोडक्शन दे दीजे एक बार हाई नमस्कार दोस्तो मेरे नाम वीर पताप सिंग है और मैं नियो निशान गाजयबाद से बात कर रहा हूँ यहाँ पे सेल्स देखता हूँ और हम आपको आज बताएंगे नियू लांच माइकरा के बारे में वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं और इस बेल आइकन को दबाने में भी बिल्कुल ना शर्माएं ताकि जब भी मैं अपलोड करूँ वीडियो आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंक मिल जाए तो आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ जैपैनिस कार मैनुफेक्चरर निसान की रिसेंटली लॉंच्ट हैजबैक माइकरा एक्टिव 2018 मॉडल का माइकरा पैट्रोल और डीजल दोनों इंजन ओप्षिन्स में अविलेबल है न्यू निसान माइकरा पैट्रोल इंजन ओप्षिन का बेस वेरियंट अब स्टार्ट होता है 5.03 लैक से पैन इंडिया इंजन ओप्षिन्स के बारे में बात करें तो अगर हम पैट्रोल वेरियंट लेते हैं तो हमें सिर्फ CVT Automatic Transmission Option के साथ ही मिलेगा और अगर हमें Manual Transmission Option के साथ कार को लेना है तो उसके लिए हमें Diesel Variant ही लेना पड़ेगा तो Diesel Variant हमें 5-speed Manual Transmission Option के साथ मिलता है ये आप देख रहे हैं Silver Color और इसके साथ-साथ Micra हमें Blue, Black, Red और White Color Option में भी अविलेबल है Safety के बारे में बात करूं तो Micra 2018 में Dual Front Airbags, Speed Sensing Door Locks, Driver Seed Belt Remender, Reverse Parking Assistance के लिए Reverse Parking Sensors और Speed Sensing Device Standard दिया गया है ABS और EBD के बारे में बात करें तो ये सिर्फ आपको Top End Variant में ही मिलेंगे तो Front Profile में ऐस सच आपको कोई Change देखने को नहीं मिलेगा सिर्फ नए Variant में थोड़े बहुत Additional Safety Features दे दिये गए हैं Front Grill में आपको Nissan का Logo मिलेगा तो ऐस सच वही Same Designing है और नीचे Air Dam पे Chrome की Highlights दी गई है और आप देख सकते हैं Hexagonal Meshing दी गई है Air Dam में तो एक बार आप पुरा लुक ले लीजिए Front Profile का अब Front Profile में सबसे पहले बात करें Head Lamps के बारे में तो Micra में हमें Conventional Head Lamps मिलेंगे और इस बार हमें Automatic Head Lamps के साथ-साथ Follow Me Home Headlight का Feature भी दिया गया है Standard Fog Lamps के बारे में बात करें तो यह आप देख सकते हैं Fog Lamps Fog Lamps Bad Weather Conditions में Road Visibility को Increase करते हैं Fog Lamps के Around आप देख सकते हैं Chrome की Garnishing दी गई है कुछ और additional features के बारे में बात करूँ तो Micra 2018 Model में Nissan Connect Setup Integrated दिया गया है जो आपकी Safety, Security और Convenience को Provide करेगा जिससे आप अपनी Car से Connected रह सकते हैं और आप अपनी Car को Locate कर पाएंगे और दोस्तों या घरवालों के साथ Location भी Share कर पाएंगे और यह Application Geo Fencing भी Support करती है Micra में आपको Rain Sensing Wipers भी दिये गए है Side Profile में जो सबसे बड़ा Change आपको देखने को मिलेगा वो है ORVM पे अब हमें Turn Indicators दिये गए हैं और हमें Electrically Adjustable और Foldable ORVM मिलेंगे Micra में अब और आप यह देख सकते हैं Body Color D Handles दिये गए हैं और Blacked Out B Pillar मिलेगा तो यह तो बात हुई Side Profile के बारे में चलिए अब बात कर लेते हैं Car की Rare Profile के बारे में तो Rare Profile में आपको जो सबसे बड़ा Change देखने को मिलेगा वो है Spoiler दिया गया है इसमें अब LED Brake Lights के साथ और Rare Windshield में हमें Wiper Washer और Defogger भी मिलेगा और यह है Micra के Tail Lamp Cluster आप देख रहे हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया कि नई Micra में Reverse Parking Assistance के लिए Camera दिया गया है Top End Model में और अगर आप Lower Variants लेते हैं तो Reverse Parking Assistance के लिए Rare Bumper में Sensor Standard दिये गए हैं हर Variant में चलिए अब आपको Boot Open करके दिखाता हूँ तो Boot Open करने के लिए भी आप Handle के उपा Sensor दिये गए हैं जिसको प्रेस करके आप अपने Boot को Access कर पाएंगे Total 251L का Boot Space मिलेगा और उपर Parcel Tray भी मिलेगी तो चलिए अब Boot Gate को बंद कर लेते हैं और अब आपको मैं Driver Side Open करके दिखाता हूँ तो Driver Side Door कुछ इस तरह का दिखेगा Black and Silver Dual Tone Finishing मिलेगी और आप देख सकते हैं Chrome Finished Inside Door Opener दिया गया है Fabric Insert और Side में Fabric Trim Insert और Door Armrest पे Silver Color Inserts दिये गए हैं और कुछ Spacing मिल जाएगी और आप देख सकते हैं Power Window के Controls मिलेगे Top End Model में Front and Rear सभी Power Windows मिलेगी Driver Side Auto Power Window है और नीचे कुछ Spacing मिल जाएगी Bottle रखने के लिए और Maps Magazine बगरा रखने के लिए और Speakers मिल जाएगे हमें चारो Doors पे और यह है Front Cabin Look Dark Gray Colored Theme Interiors हैं Circular Shaped के AC Wands मिलेगे Silver Highlights के साथ और नीचे आप देख सकते हैं Headlight Leveling Controls और Side में ORVM के Controls Electrically Adjustable और Foldable ORVM मिलेंगे और नीचे आप देख सकते हैं दो Pedals क्योंकि यह CVT Automatic Transmission Variant है Driver Seat के लिए Manual Adjustments दिये गए हैं और Height Adjustable Driver Seat मिलेगी Top End Model में Next आप देख सकते हैं Driver and Co-Driver और पीछे वाले Rare Passengers के लिए भी Adjustable Headrest मिलेंगे तो चलिए अब अदर बैठते हैं और बात कर लेते हैं इंटीरियर्स के बारे में तो यह है Circular Shape Three Spoke Power Steering Wheel Sirval Highlights के साथ और Steering Wheel पे हमें कुछ Controls मिल जाएंगे Left Side में Media Source Volume Up Down, Call Cut Receive और Voice Command Controls मिलेंगे तो यह है Key जिसमें आपको Lock, Unlock और Follow Me Home Headlight के Function दिये गए है तो आप यह देख सकते हैं Micra की Key और Micra में हमें Engine Start Stop बटन दिया गया है और आप यह देख सकते हैं Wiper के Controls और कुछ इस तरह का दिखेगा Micra का Instrumental Cluster आप देख सकते हैं Left में मिलेगा RPM मिटर Middle में मिलेगा Speedometer और नीचे M.I.D. जो डिस्पले करेगी Time, Fuel Level, Gear Position और M.I.D. के उपर Warning Lamp Indications दिये गए हैं जो Warn करेंगे अगर आपने Driver Seat Belt नहीं लगाई है कार में Fuel Level कम है Headlight Open रहेगी तो यह Warning Sign Indications शो होंगे 6.2 इंच का Touchscreen Infotainment System जो सपोर्ट करता है Bluetooth, Radio, USB, SD Card, Mirror Link, Navigation के लिए Aux, Reverse Parking, Camera तो यह आप देख सकते हैं Reverse Parking Assistance के लिए जब भी आप Reverse Gear डालेंगे तो यह Camera का Input यहाँ पे शो होगा तो यह नया 6.2 इंच का Touchscreen Infotainment System है तो आप अपने According सेटिंग भी कर सकते हैं Radio, Sound, Time, Language, Bluetooth, Volume की सेटिंग आप कर सकते हैं यह Sound की सेटिंग आप कर सकते हैं अपने According Time Zone सेलेक्ट कर सकते हैं Volume को आप अपने According सेट कर सकते हैं और Micra में नीचे हमें मिलेगा Automatic Climate Control Unit और आप देख सकते हैं Rare Defogger के भी Controls मिल जाएंगे और नीचे हमें कुछ Space मिल जाएगी Mobile वगरा रखने के लिए और Left Side में आप देख सकते हैं 12V का एक Charging Socket मिलेगा तो कुछ इस तरह का दिखेगा Code Driver Site Panel अब बात करें Utility Spacing की जो हमें Car में मिलती है तो Glove Box के उपर भी एक हमें Utility Space मिलेगी तो यहां भी आपको थोड़ी बहुत Space मिलेगी उपर और Utility Space के नीचे थोड़ी सी Space और Glove Box आप देख सकते हैं तो क्या सकते हैं काफी Space है समान रखने के लिए तो अब बात करें Sunshade की Code Driver Site Sunshade Code Driver Site Sunshade पे हमें Vanity Mirror मिलेगा तो यहां आप देख सकते हैं को ड्राइवर साइट Sunshade पे Vanity Mirror मिलेगा और यह हैं सेंटर केबिन लाइट्स और ड्राइवर साइट सेंटर केबिन लाइट्स तो रेर पैसेंजर साइट डोर के बारे में बात करें तो उसमें भी हमें Dual Tone Finishing दी गई है ड्राइवर आमरेस पे Silver Inserts दीए गए है Chrome Finish Door Opener आमरेस पे कुछ Space मिल जाएगी और Power Window के Controls साइड में कुछ Fabric Trim Inserts चलिए अब अंदर बैटता हूँ और आपको दिखाता हूँ Minimum and Maximum Leg Room तो Presently मैंने Driver Seat को बिल्कुल पीछे करा हुआ है तो आप देख सकते हैं Spacing तो चलिए बात कर लेते हैं कि हाँ पे हमें एक Space मिल जाएगी Bottle रखने के लिए Rare Passengers के लिए चलिए अब आपको मैं Maximum Leg Room दिखाता हूँ तो Presently मैंने Code Driver Seat को बिल्कुल आगे करा हुआ है तो यह आप देख सकते हैं Maximum Leg Room जो आपको मिलेगा तो एक 6 Feet Person के लिए अराम से इस जगे बन जाएगी अगर आप Code Driver Seat को बिल्कुल आगे करते हैं तो तो चलिए अब बाहर निकलता हूँ और आपको दिखाता हूँ मैं Nissan Micra का Engine तो Engine को Access करने के लिए आपको Front Cabin में Driver Seat के नीचे लीवर मिलेगा इसको आप Pull करके Engine को Access कर सकते हैं तो Micra के Patrol Variant में हमें मिलता है 1.2 L का Patrol Engine जो देगा 104 Nm का Peak Torque, 76 BHP की Power और Micra Patrol सिर्फ CVT Transmission Option के साथ ही आता है और डीजल के बारे में बात करें तो Micra Diesel में हमें मिलता है 1.5 L का Diesel Engine जो देगा 160 Nm का Peak Torque और 63 BHP की Power और डीजल में हमें 5 Speed Manual Transmission Option मिलेगा तो क्या से लगा आपको मेरे Review नीचे Comment section में आप अपनी Feedback दे सकते हैं और अगर आपकी कोई भी Queries हैं तो Sir की Contact Detail स्क्रीन पर आ रही होंगी और Description में भी आपको मिल जाएंगी तो आप Sir को Contact कर सकते हैं मुझे Contact करने के लिए आपको नीचे स्क्रीन पे मेरा Number आएगा उस पे आप मेरे को Contact कर सकते हैं और जो भी आपकी Query होगी उसे आप Properly मैं आपको Solve करके दूँगा आप Anytime Contact कर सकते हैं तो अगर आपकी कोई भी Queries है तो आपनी Queries को Solve करवा सकते हैं Sir को Contact करके चलिए इस Vlog को यहीं पेंट करते हैं और डेली आपको उसके बाद शिलाओं के Vlogs मिलने स्टार्ट हो जाएंगे तो अभी तो मैं दिल्ली आ गया था और जैसे मुझे अपडेट मिली तो मैं आगे हैं नियो निसान गाजियाबाद में वीडियो बनाने के लिए माइकरा के ऊपर तो अचलिए इस वीडियो को यहीं पेंट करते हैं और हाँ गाड़ी चलाते हैं सेट वेल्ट और वाइक चलाते हैं हेलमेट लगाने में बिलकुल न शर्माएं यह आप ही की सेटी के लिए है तो इस वीडियो में बस इतना ही थैंक यू झालाते हैं